Hello guys, welcome welcome back to the most loved fantasy YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे, पांचवा मैच होने वाला है अरुण जेटली स्टेडियम पे, और ये जो मैच है मुंबई और गुजरात के बीच में मैच होने वाला है। ये दो ऐसी टीम है, मुंबई के साथ कभी भी अभी तक है ना गुजरात ने एक भी मैच, एक सिंगल मैच नहीं जीता है, और मुंबई के साथ जितने भी मैचेस हुए हैं सभी मैच के अंदर ड्रीम टीम में केवल और केवल मुंबई के ही प्लेयर कैप्टन बनी है और मुंबई के ही प्लेयर वाइस कैप्टन बनी है। आज आपको किस टीम से कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहिए, आज के इस मैच में क्या अमेलिया केर को कैप्टन बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए? सबसे ज्यादा लोग उनको लेकर के चल रहे हैं और सबसे बड़ी गलती जो लोग कर रहे हैं वो पांच ऑलराउंडर के साथ जाने का कर रहे हैं। आपको क्या स्ट्रक्चर लेकर के चलना है ये सब कुछ आपको इस वीडियो में पूरी क्लैरिटी के साथ समझाने वाला हूं। साथ ही साथ आपको चार ट्रम्प प्लेयर दूंगा। अब ये क्या होता है उससे आपको यह पता चलेगा कि आप अपनी टीम के अंदर जो लो सिलेक्शन प्लेयर वाली प्लेयर्स लेते हैं उनमें किसके पास अपॉर्चुनिटी है कि वो परफॉर्म अच्छा करके आपको दे पाएंगी। अब मैं इस वीडियो में सबसे पहले आपको तीन मैच का जो एग्जांपल हमने दिया है कि तीन मैच जो अभी तक ये दोनों टीम खेली है उन तीनों मैच में किसी भी मैच में गुजरात की प्लेयर ड्रीम टीम की कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं है, वो बता देता हूं। फिर हम सबसे पहले दोस्तों देखेंगे दोनों टीम का अभी तक काफी सारा मैच हो चुका है और इस पिच पर भी यह पांचवा मैच होने वाला है। तो हम क्या देखेंगे, तीन चीज सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना वो देखेंगे हम। सबसे पहले कंपैरिजन करेंगे दोनों टीम के लाइनअप का, दोनों टीम के लाइनअप का कंपैरिजन करके देखेंगे किसकी टीम में ज्यादा इंफॉर्म प्लेयर है, क्योंकि जिस तरीके से गुजरात ने आखिरी मैच में डोमिनेट किया है ना वो अगर इस मैच में भी हुआ तो फिर मुंबई की खैर नहीं है। खैर खैर बता देता हूं मैं आपको, तो मैं बताऊंगा दोनों टीम का लाइनअप कंपैरिजन करके, फिर दोनों टीम के बैट्समैन का अलग कंपैरिजन करेंगे, दोनों टीम के बॉलर का अलग करेंगे, और सबसे इंटरेस्टिंग क्या करेंगे, एक टीम के बैट्समैन का दूसरी टीम के बॉलर के साथ कंपैरिजन करेंगे। इससे हमें पूरा पूरा आइडिया लग जाएगा कि कौन वो प्लेयर है जो आज इस मैच में अच्छा करेगी, रन बनाएगी और कौन विकेट निकालेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, ये जो पिच है जिस तरीके से मैं बता रहा हूं अरुण जेटली का स्टेडियम आज कैसा बिहेव करेगी, मैंने आखिरी मैच में भी बताया था कि पहले इनिंग में अलग बिहेव करती है, सेकंड इनिंग में अलग, और वही होता दिखा। टीटा साधु ने विकेट निकाले, शिखा पांडे ने विकेट विकेट निकाला, सेकंड बॉलिंग में भी हमें स्विंग और मूवमेंट देखने को मिला। आज क्या होगा हम बात करेंगे उस पर। फिलहाल मैं आपको वो तीन टीम दिखाना चाहूंगा, वो तीन चीज दिखाना चाहूंगा। यहां पर देखिए ये जो मैच है ये 2024 का है, इसमें देखिए कैप्टन कौन बनी, अमेलिया केर मुंबई की प्लेयर, शबनीम इस्माइल मुंबई की प्लेयर। यहां देखिए 2023 के दो मैच हुए थे और ये दोनों मैच अनफॉर्चुनेटली गुजरात हार गई थी, ठीक है। इस मैच में भी नैट शिवर ब्रंट कैप्टन बनती है और वाइस कैप्टन हेली मैथ्यूज, दोनों player captain vice captain Mumbai की। अमेलिया केर यहां vice captain, Saika Ishaque vice captain, किसकी प्लेयर है, मुंबई की। आज भी क्या आपको केवल मुंबई की ड्रीम टीम, मुंबई के टीम से ही कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहिए? क्या आज लॉरा वोल्फार्ट परफॉर्म नहीं करेगी, बेथ मूनी फ्लॉप हो जाएगी, क्या ये सब होंगे? मैं बताऊंगा इस वीडियो में सब कुछ आपको पूरी क्लैरिटी के साथ। बस आपका काम होना चाहिए शुरू से वीडियो एंड तक देखिए, मैं आपको सब कुछ बता दूंगा, हर एक चीज जो आपको अपना fantasy unique fantasy team create करने में हेल्प करेगा। बात करेंगे अब पिच रिपोर्ट की।
ये ग्राफिक्स आपको नया लग रहा होगा, मैं समझाता हूं ये क्या है। पिच रिपोर्ट की बात अगर मैं करूं, अरुण जेटली का स्टेडियम है, अभी जो पिच यूज हो रहा है ना वो हो रहा है फ्रेश पिच। आखिरी मैच में आपने देखा दो मैच से लगातार पिच यूज हो रहे थे, वही वाला। अगर इस मैच में पिच बदलता है, अगर फ्रेश पिच यूज होगा तो आप मान करके चलना हंड्रेड परसेंट के मूवमेंट और भी बढ़ जाएगा, ठीक है, इस चीज के लिए तैयार रहना। और अगर यही सेम पिच यूज हुआ तो ये हाईली बैटिंग फ्रेंडली पिच है ही, पहले बैटिंग वाले को एडवांटेज यहां पर रहता ही है। अगर मैं आपको डेटा भी दिखाऊंगा ना, डेटा भी अगर आप ध्यान से देखोगे दो तीन मैच का जो यहां पर हो रखा है, तो आपको यही पता चलेगा कि ये एक हाईली बैटिंग फ्रेंडली पिच है और यहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीम डोमिनेट करती है। इनफैक्ट आखिरी मैच भी आपने देखा होगा, ये और बातें कम ही स्कोर बने थे लेकिन डोमिनेशन पहले बैटिंग वाली टीम का रहता है। अगर आप पेसर और स्पिनर्स की बात करेंगे तो यार ये वुमेन मैच है, यहां पर ना स्पिनर्स विकेट निकाल लेती है। सवाल ये रहता है वुमेन्स मैच के अंदर कि कौन ऐसी पेसर है जो विकेट निकाल के देगी, जैसे आखिरी मैच में आपने देखा, ठीक है, शिखा पांडे को आखिरी मैच में आपने देखा, साइमा ठाकुर ने भी विकेट निकाली सेकंड बॉलिंग में। तो इसी तरीके से आज क्या हो सकता है, कौन वैसी पेसर है जो विकेट निकाल करके आपको दे सकती है, वही मैं आपको बताने वाला हूं। ध्यान से अगर आप देखेंगे तो मैंने यहां पर दो चीजें लगाया है, वो क्या है 1.2 ओवर, यानी कि केवल 8 बॉल हुआ था और टीटा साधु ने विकेट निकाल दिया, केपी नावगिरे आउट हो गई। मैंने केपी नावगिरे के ड्रॉप करवाया था आखिरी मैच में, बाय the way याद होगा अगर आपको, जिनको याद है कमेंट करके बताइए। आज भी कुछ ऐसी चीजें बताऊंगा कि ड्रॉप किसको करके चलना है, ठीक है, मैं बताऊंगा, अभी आप लोग पेशेंस के साथ बनिए। तो ये ओपनिंग करते हुए टीटा साधु ने विकेट निकाले। टीटा शिखा पांडे को देखिए 19.4, यानी कि डेथ के अंदर बॉलिंग करते हुए विकेट निकालती है। तो आज भी इंपॉर्टेंट, ये मैं क्यों लगाया हूं, ये बताने के लिए लगाया हूं कि वो प्लेयर जो डेथ में बॉलिंग करती है, जिनको मूवमेंट कराना आता है बढ़िया, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट जिसको पता होगा ना, सीम बॉलर जो होगी जो बढ़िया मूवमेंट कराती है, उनके चांसेस आज भी हाई रहेंगे कि वो विकेट निकाल करके आपको देगी। कौन प्लेयर है जो मूवमेंट कराएगी, कौन वो प्लेयर है जो डेथ में बॉलिंग डालेगी, कौन वो प्लेयर है जो पावर प्ले के अंदर बॉलिंग डालेगी, चलिए देख लेते हैं। अब दोस्तों ये तो अभी तक पिच जो बिहेव कर रहा है वो है, लेकिन अगर मान लो पिच चेंज हो गया, नया पिच पर मैच होगा, तो मैं सब कुछ अपडेट दूंगा TELEGRAM चैनल पे अपने। डिस्क्रिप्शन में इस तरीके से मोर पे क्लिक कीजिए, डिस्क्रिप्शन खुलेगा, यहां लिंक मिलेगा TELEGRAM का लिंक, और या फिर कमेंट सेक्शन खोल के यहां पर सबसे ऊपर कमेंट सेक्शन में आपको मेरे TELEGRAM का लिंक मिलेगा, वहीं पर मैं लाइव आकर अपडेटेड, ना केवल मैं आपको केवल पिच रिपोर्ट लिख के बताता हूं, बल्कि ऑडियो क्लिप और वीडियो क्लिप इस तरीके से डाल करके आपको बताता हूं कि आपको आज की इस मैच में, मतलब किसी भी मैच में पिच कैसा खेलेगी, वो सब आपको लाइव अगर देखना है। और यही नहीं, मैं यहां पे तीन ग्रैंड लीग की team updated, captain vice captain सब कुछ देता हूं, तो TELEGRAM सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जुड़ जाइएगा। चलिए देख लेते हैं दोनों टीम के कंपैरिजन को करके देख लेते हैं। लेकिन दोस्तों आगे मैं जो बताने वाला हूं वो आपको बता दूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैं बता रहा हूं। देखिए कंपैरिजन करने का मेरा मतलब यह है कि कौन टीम ज्यादा मजबूत है, ध्यान से समझिए। हेड टू हेड देखिए, तीन मैच में तीन के तीन मैच मुंबई ने जीता है और तीनों तीनों के तीनों मैच के अंदर सीएनवीसी मुंबई की ही टीम से प्लेयर बनी थी।
ठीक है, रिसेंट फॉर्म अगर आप देखेंगे मुंबई का काफी बढ़िया है। गुजरात भले आखिरी मैच जीत गई थी, लेकिन वो कंसिस्टेंसी गुजरात ने मेंटेन नहीं किया है, तो इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। बाकी आगे मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कौन प्लेयर डेथ में बॉलिंग करेगी और कौन प्लेयर पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करेगी, लेकिन उससे ही पहले दोनों टीम का थोड़ा कंपैरिजन कर लेंगे तो हमें आइडिया लग जाएगा कि कौन प्लेयर काफी फॉर्म में है या फिर कौन प्लेयर आउट ऑफ फॉर्म है, ये सब हमें आइडिया लग जाएगा। सबसे पहले बैटिंग का कंपैरिजन अगर मैं करूं तो मुंबई की टीम से देखिए यास्तिका भाटिया, ये ना उतनी ट्रस्टेड आप मान करके नहीं चल सकते कि हर मैच में अच्छा करके आपको देगी, ठीक है, फिर भी मैं मान के चलूंगा कि ट्रस्टेड प्लेयर है। हेली मैथ्यूज काफी ट्रस्टेड प्लेयर मानिए, नेट शिवर ब्रंट बॉलिंग का बैकअप ये दोनों प्लेयर देके जाएगी। हरमनप्रीत कौर काफी ट्रस्टेड है, फॉर्म अच्छा है। उसके बाद अमेलिया केर है, बहुत ट्रस्टेड है। पांच टॉप ऑर्डर में से पांच की पांच प्लेयर, पांच ऑप्शन मुंबई की टीम में बैटिंग से काफी बढ़िया है। अगर आप गुजरात की टीम से देखें तो लॉरा वोल्फार्ट है जो आखिरी मैच और बेथ मूनी के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग आप ट्रस्टेड मान सकते हैं, लेकिन यहां से अगर आप तीन प्लेयर कंसीडर करेंगे, फोइबे लिचफील्ड, लॉरा वोल्फार्ट और बेथ मूनी, तो यहां से केवल दो प्लेयर ही जनरली परफॉर्म करती दिखाई देती है। तो इन तीन में हम दो ही प्लेयर कंसीडर करेंगे। गार्डनर ट्रस्टेड प्लेयर है, वेदा कृष्णमूर्ति ट्रस्टेड नहीं है। तो केवल और केवल तीन प्लेयर यहां से गुजरात की टीम से हमें बैटिंग से ट्रस्टेड दिख रही है। तो पांच प्लेयर मुंबई की है, तो सीधे सीधे बैटिंग से कौन फेवर कर रही है? मुंबई की टीम। अब बॉलिंग की बात करते हैं। बॉलिंग में अगर आप गुजरात की टीम से देखेंगे, तनुजा कंवर है जो ट्रस्टेड प्लेयर है, डेथ में भी बॉलिंग डालती है। मेघना सिंह है, ट्रस्टेड मान के चलिए। मन्नत कश्यप है, उतनी ट्रस्टेड मैं मान करके नहीं चलूंगा। शबनीम शकील है, शबनम शकील वो भी, वो भी उतनी ट्रस्टेड मैं मान करके नहीं चलूंगा। बाकी बॉलिंग ऑप्शन में गार्डनर है, ट्रस्टेड है, तीन बॉलिंग ऑप्शन हो गया यहां से, तो ये, और कैथरीन ब्राइस है, ये भी ट्रस्टेड है। तो चार ऑप्शन हमारे पास क्या है गुजरात की टीम से जो बॉलिंग ऑप्शन में ट्रस्टेड है। यहां देख लेते हैं, साइका इशाक है, ट्रस्टेड प्लेयर है, शबनीम इस्माइल है, ट्रस्टेड है, हुमायरा ये तो बैटिंग में आ जाती है, पूजा वस्त्राकर है, ये भी ठीक ठाक ऑप्शन है, बट ट्रस्टेड में मैं मान के नहीं चलूंगा। अमेलिया केर है, ट्रस्टेड मान के चलिए, नेट शिवर ब्रंट ट्रस्टेड मानिए, हेली मैथ्यूज ट्रस्टेड। तो तीन और दो पांच, पांच ऑप्शन बॉलिंग से मुंबई इंडियन की है। तो सीधा सीधा बैटिंग भी फेवर मुंबई कर रही है, बॉलिंग भी फेवर मुंबई ही कर रही है। टोटली डिपेंड करेगा कौन जीतेगी कौन हारेगी टॉस पे। टॉस पे जिस तरीके से पिच बिहेव कर रहा है, पहले बैटिंग को डोमिनेशन मिल रहा है, तो टोटली टॉस पे डिपेंड करेगा। आप लोग ये चीज ध्यान देकर के चलना। बाकी हेड टू हेड रिकॉर्ड मैं बता ही दिया हूं। अब दोस्तों ये जो वीडियो है आ रही है अभी आपकी, आपके स्क्रीन पे, इस वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो दो चीजें सर्च करनी है आपको, फाइव सीक्रेट्स ऑफ ड्रीम इलेवन या फिर five tips of dream eleven by logical fantasy trick लगाना यूट्यूब पे कभी भी सर्च करना फ्री टाइम में, और या फिर इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना। यह वीडियो आपको वो सब सिखा देगा जो आप फैंटेसी में गलतियां करते हो। इसमें मैंने बेसिकली पांच गलतियों के बारे में चर्चा किया है और केवल गलती नहीं बताया, उस गलती को सुधारे कैसे, टीम बनाए कैसे, ये सब कुछ बताया है। तो जाकर के जरूर सर्च कीजिएगा इस वीडियो को और देखिएगा, इस वीडियो के एंड में भी मैं वैसे लगा दूंगा। अब मैं आगे बढ़ता हूं और पावर प्ले डेथ के बॉलर की बात करते हैं, फिर हम सेक्शन वाइज चलेंगे और कैप्टन वाइस कैप्टन ये सब कुछ आपको बताते हुए आगे बढ़ेंगे इस वीडियो में। फिलहाल मुंबई की टीम से देख लेते हैं यस्तिका भाटिया, हेली मैथ्यूज क्या करेगी, ओपन कर करेगी। फर्दर बैटिंग ऑर्डर आपको दिखेगा। अब मैं आपको बताता हूं बॉलिंग ऑप्शन। अमेलिया केर लगभग पूरे चार ओवर बॉलिंग करेगी, उसके बाद नेट शिवर ब्रंट है तीन से चार ओवर करेगी, हेली मैथ्यूज तीन से चार ओवर करेगी। आगे बढ़ेंगे आप, यहां पर पूजा वस्त्राकर तीन से चार ओवर करेगी, शबनीम शकील है तीन से चार ओवर करेगी, साइका इशाक है तीन से चार ओवर बॉलिंग करेगी। उसके बाद दोस्तों संजीवनी संजना जो है ना, ये भी आपको कुछ ओवर की पार्ट टाइम बॉलिंग करती दिखेगी। तो ये कुछ बॉलिंग ऑप्शन, लेकिन ओवर किसका कट किए जाएंगे, हेली मैथ्यूज के भी ओवर कट होते हैं, नेट शिवर ब्रंट के भी ओवर कट होते हैं, अमेलिया केर के ओवर कट होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, संजीवनी संजना के ओवर कट होते हैं। अब संजना के बारे में, संजना के बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो अगर आपने एक इंटरव्यू देखा होगा महेंद्र सिंह धोनी का, मुंबई की टीम का वही हाल है बॉलिंग लाइनअप में, ठीक है। संजीवनी संजना ने आखिरी मैच के अंदर डेथ के अंदर बॉलिंग कराया था। तो अब यहां पर महेंद्र सिंह धोनी का मैं बात कर रहा हूं, जिक्र कर रहा हूं, तो मैं बता दूं उससे एक बार इंटरव्यू किया गया था यार कि आपने आखिरी मैच के अंदर हरभजन सिंह को बॉलिंग क्यों नहीं दिया। उनका जवाब क्या था, I have many bikes in my garage but I don't drive every bikes at a time, यानी कि मेरे पास बहुत सारी गाड़ियां हैं लेकिन एक ही टाइम में मैं सभी गाड़ियों को नहीं चलाता हूं। तो सेम केस यहां पर शायद हरमनप्रीत कौर ने उसको फॉलो किया है और संजीवनी संजना को जो है वो डेथ में बॉलिंग का ऑप्शन मिला है, ठीक है। लेकिन ये श्योरिटी नहीं है, मैं आपको ये इतना थोड़ा लेंदी बना बना, बना करके ये समझाऊं कि ये श्योर नहीं है कि यही करेगी। टेक्निकली और जनरली जो बॉलिंग करती दिखेगी पावर प्ले के अंदर आप शबनीम इस्माइल से करेंगे, ओपन करती दिख सकती है और साइका इशाक भी ओपन करती दिख सकती है। डेथ में बॉलिंग शबनीम इस्माइल भी कर सकती है, साइका इशाक भी कर सकती है, हेली मैथ्यूज भी कर सकती है, इस बात का ख्याल रखना। अब मैथ्यूज टॉप ऑर्डर के साथ बॉलिंग का बैकअप लेकर के आती है, ठीक है, तो ये कभी भी डेथ में करे, इनको तो लेके जाना ही चाहिए, जाना ही बनता है। अमेलिया केर भी कभी कभार डेथ के अंदर बॉलिंग कर जाती है, तो ये चीज ध्यान देकर के चलना, हमें ना हर चीज के लिए हर परिस्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए। अब मैं आपको अगर बताऊं गुजरात की टीम से, गुजरात की टीम से कौन वो बॉलर है, लॉरा वोल्फार्ट बेथ मूनी ओपन करती आखिरी मैच के अंदर दिखाई दी थी। बाकी फर्दर बैटिंग ऑर्डर आपको दिखेगा। बॉलिंग ऑप्शन की बात करें तो गार्डनर है, पूरे चार ओवर की बॉलिंग करेगी। आगे बढ़ेंगे आपको नजर आएगा कैथरीन ब्राइस है, तीन से चार ओवर करेगी, तनुजा करवर तीन से चार करेगी, मेघना सिंह तीन से चार करेगी, मन्नत कश्यप तीन से चार करेगी, शबनम शकील तीन से चार करेगी। ओवर कटेंगे किसके, शबनम शकील के ओवर कट किए जाएंगे, पहली चीज। आगे बढ़ेंगे आप, यहां से मन्नत कश्यप के ओवर कट किए जाएंगे। उसके बाद ऑलमोस्ट आपको लगभग पूरे पूरे ओवर करती ये प्लेयर्स दिखाई देने वाली है। यहां से जो ओवर इसमें भी कटेंगे तो कैथरीन ब्राइस के एक दो ओवर कट सकते हैं, इस बात का ख्याल रखना। बाकी यहां से डेथ में कौन करेगी, गार्डनर डेथ के अंदर बॉलिंग कर सकती है। इसके साथ में अगर आप नीचे आएंगे ऑर्थोडॉक्स कौन नजर आ रही है, आप ध्यान से देखें, तनुजा कन्वर कर सकती है और यहां पर मन्नत कश्यप कर सकती है। मेघना सिंह से भी डेथ में बॉलिंग कराया जा रहा है, जो पिच जिस तरीके से बिहेव कर रहा है। क्यों मेघना सिंह इसलिए डेथ में कर रही है क्योंकि सेकंड बॉलिंग में भी पिच से मूवमेंट हासिल हो रहा है, इसलिए गार्डनर के साथ में आप मेघना सिंह को भी कंसीडर करना कि वो डेथ में बॉलिंग कर सकती है। पावर प्ले में गार्डनर एंड क्या कहते हैं उसको, मेघना सिंह फॉर श्योर है कि वो बॉलिंग करेगी डेथ में और मूवमेंट भी हासिल करती है। मेघना सिंह बढ़िया बॉलर, अभी रिसेंटली बढ़िया इंप्रोवाइज करके आ रही है। तो ये कुछ गुजरात की टीम से आपको बॉलिंग ध्यान में रख के चलना है। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूं और बताता हूं कैप्टन वाइस कैप्टन आपको बैटिंग और ऑलराउंडर से करना है। एक बॉलर है जिसको आपको कैप्टन वाइस कैप्टन में कंसिडर करना है। फिलहाल मैं स्ट्रक्चर बता देता हूं। देखिए ये रेड कलर का जो लिखा है उसके सामने क्रॉस का साइन है। ये क्या है? ये वो चीज है कि आपको आज के इस मैच में मैक्सिमम लोग दो विकेट कीपर के साथ जा रहे हैं, लेकिन चूंकि तीन विकेट कीपर का ऑप्शन हमारे पास है, आपको केवल और केवल एक ही विकेट कीपर लेने। मैंने दो स्ट्रक्चर सजेस्ट किया है, एक विकेट कीपर के साथ ही जाइए। तीन में से कितना विकेट कीपर हम लेंगे? एक ही विकेट कीपर लेंगे। ये बात याद रखना, आगे मैं समझाऊंगा तो समझ में आएगा। ये गलती लोग कर रहे हैं, पांच ऑलराउंडर के साथ जा रहे हैं, दो विकेट कीपर पांच ऑलराउंडर। आपको इस स्ट्रक्चर पे टीम नहीं बनानी है।
इस, इस ये गलती आपको नहीं करनी, पूरी दुनिया कर रही है, आपको ये गलती नहीं करनी है। आपको क्या करना है, कौन स्ट्रक्चर रखना है, एक विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, चार ऑलराउंडर, तीन बॉलर, या दूसरा आप एक विकेट कीपर, दो बैट्समैन, पांच ऑलराउंडर, तीन बॉलर। ये स्ट्रक्चर आपको ट्राई करके चलना है। स्ट्रक्चर से आप फायदा बहुत होता है। क्या फायदा होता है, हमारे पास ना टोटल 22 प्लेयर होते हैं भाई, और उस 22 में से हमें पहले ही डिसाइड कर लेना है कि यार इसी 11 प्लेयर को हम लेके जाएंगे, यानी कि इस सेक्शन से हम इतने ही प्लेयर लेंगे, झंझट खत्म, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। इसलिए स्ट्रक्चर मैं बताता हूं। आगे अगर हम बात करें दोस्तों तो कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। कॉम्बिनेशन से फायदा यह होता है कि किस टीम से हम कितनी प्लेयर लें। अगर आपको याद होगा मैंने बताया तीन टीम तीन मैच हुए हैं अभी तक गुजरात और मुंबई के, और तीनों के तीनों मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन किस टीम से बनी है, मुंबई की टीम से। तो अगर जो भी टीम पहले बैटिंग करे उसके छह प्लेयर हम अपनी टीम में लेकर के चलेंगे। जो टीम पहले बैटिंग करेगी उसके छह प्लेयर यानी कि एक एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाएंगे या फिर एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर के साथ जाएंगे। पहली चीज ये माइंड में रखना। विनर कौन होगी, पहले बैटिंग करने वाली टीम को आप विनर कंसीडर करके चलना। कैप्टन वाइस कैप्टन किसके टीम से बनाना है आगे मैं आपको बता दूंगा, फिलहाल मैं सेक्शन वाइज लेकर के चलता हूं और विकेट कीपर सेक्शन में हम आ चुके हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से यस्तिका भाटिया की, जो कि मुंबई की टीम के विकेट कीपर है। यहां आपको बेथ मूनी दिखेगी और दिखेगी वेदा कृष्णामूर्ति, दो विकेट कीपर गुजरात की टीम से। यस्तिका भाटिया की अगर मैं बात करूं, one of the best wicket keeper keeper जो सक्सेसफुल टीम की लिस्ट में आती है यस्तिका भाटिया, नंबर्स काफी कमाल के हैं, डेफिनेटली आपको कवर करना चाहिए। बाय डिफॉल्ट इनको हम अपनी टीम में फिक्स लेके जाएंगे। मुंबई पहले बैटिंग करे या बॉलिंग करे, क्योंकि इनके साथ एक एक्स्ट्रा एज ये रहेगा, एक्स्ट्रा एडवांटेज ये रहेगा, मुंबई के विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर काफी ज्यादा है और वहां पे ना, और गुजरात कंसिस्टेंटली फॉर्म में नहीं है। ये और बात है, अनफॉर्चुनेटली आखिरी मैच में बेथ मूनी ने भी लंबा स्कोर किया, लॉरा वोल्फार्ट ने भी किया, लेकिन कंसिस्टेंटली इन फॉर्म नहीं है वो। इसीलिए यास्तिका भाटिया को कवर करेंगे कि बॉलिंग के भी पॉइंट ये दे करके जाएगी, कैचिंग के पॉइंट, इसलिए हम इनको फिक्स लेकर के जाएंगे अपनी टीम के अंदर। सीवीसी करना नहीं करना आगे बताऊंगा। अब बात करते हैं बेथ मूनी की। आखिरी मैच अगर आपको याद होगा पचासी रन की पारी खेली और हमने लॉरा वोल्फार्ट बेथ मूनी दोनों को अपनी टीम के अंदर आपको बताया था, सजेस्ट किया था कि सीवीसी करके चलिए। आज इस प्लेयर पे रिस्क लेना है आपको, आज रिस्क लेना है किस चीज का, ड्रॉप करने का। अगर आप एक हाईली रिस्क टेकर हो, इस प्लेयर को ड्रॉप करके चलिए विकेट कीपर से। पूरी दुनिया दो प्लेयर के साथ जाएंगे, बेथ मूनी और यास्तिका भाटिया के साथ। मैक्सिमम लोग 92% लोग, यानी कि करोड़ों वाली लीग अगर खेल रहे हो ना, बिरानवे लाख में से आपकी टीम ऐसे ही बाहर हो जाएगी, केवल आपका कंपटीशन आठ लाख के अंदर रहेगा अगर एक करोड़ लोग कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो। इसलिए आप इसको ड्रॉप करके चलो और ये हंड्रेड परसेंट फ्लॉप होती भी दिखाई दे सकती है। वेदा कृष्णामूर्ति उतनी सेफ ऑप्शन नहीं है, आप तो इनको छोड़ के ही चलिए। बैटिंग से चलिए बात करते हैं। बैटिंग से यहां पर जो प्लेयर्स आपको नजर आ रही है उसमें सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे हम मुंबई की टीम से हमको किसको लेकर के चलना चाहिए। हरमनप्रीत कौर की बात करते हैं, बहुत ही कमाल की प्लेयर है, टीम की कैप्टनसी करती है, लीडिंग बहुत बढ़िया कर रही है, आज भी अपनी टीम में कवर करिए। मुंबई अगर पहले बैटिंग करेगी तो हम इनको बाय डिफॉल्ट अपनी टीम में लेकर के जाएंगे। पहले बैटिंग में मुंबई की आराम से कवर करिए। सवाल यह रहेगा कि कब इनको कैप्टन करना है, ये मैं आगे बताने वाला हूं जब जीएलपी ट्रंप प्लेयर और फिक्स प्लेयर बताऊंगा तो।
अमनजोत कौर की बात करें, बैटिंग ऑर्डर नीचे है, मुंबई की टीम काफी फॉर्म में है, टॉप फाइव प्लेयर तक है ना वो चल जाएंगे और इनकी बैटिंग लेट से आएगी और लेट से जब आएगी उतना सेफ ऑप्शन नहीं रहेगा, आप छोड़ देना, बैटिंग करने का ऑप्शन ही जब ना मिले तो क्या ही स्कोर कर पाएगी और बॉलिंग वगैरह करती नहीं, आप सीधे सीधे छोड़ दीजिए। हुमायरा काजी भी बहुत नीचे खेलती है। मैं यार मुंबई की टीम से एक शिकायत मेरी हमेशा रहती है, मुंबई की टीम से क्या रहती है, इनके टीम में दो बैट्समैन ऐसे दिखेंगे ना जिनका कोई रोल नहीं होता है, मतलब फील्डिंग के लिए केवल रखते हैं हमेशा। पिछले सीजन में भी हमने नोटिस किया था, इस सीजन में भी, अब पता नहीं क्यों ये करती है वो वही जाने। गुजरात की टीम से बात करते हैं, लॉरा वोल्फार्ट यहां पे नजर आएगी, 89% लोग आज भी आज भी लेके जा रहे हैं। आखिरी मैच के अंदर आप देखिए 76 की पारी खेल करके आ रही है, कमाल की प्लेयर है, फॉर्म वापसी नहीं कर पा रही थी, फॉर्म ये वापसी कर चुकी है। आज इस मैच में आपको अपनी टीम में अगर आप बेथ मूनी को ड्रॉप कर रहे हो तो लॉरा वोल्फार्ट को आपको बैक करके चलना चाहिए, यानी कि गुजरात के दो ओपनर में से हम किसी एक ओपनर के साथ जाएंगे और वो होगी लॉरा वोल्फार्ट, हम बैक करेंगे अपनी टीम में। गुजरात के पहले बैटिंग में श्योर लेके जाएंगे। बात करें गुजरात की टीम से अगले प्लेयर की, वो है फोइबे लिचफील्ड, जिनका नंबर अगर आप ध्यान से देखेंगे ठीक ठाक प्लेयर दिखेगी। आखिरी मैच में केवल 18 बना करके आ रही है, लेकिन आज इस मैच में आपको अपनी टीम में बाय डिफॉल्ट फिक्स लेके जाना है। तीन नंबर पे खेलती है, मैं मान के चल रहा हूं बढ़िया परफॉर्म करके आपको कभी भी देकर के जा सकती है, डेफिनेटली बैक करिए। अब वही है कि इनको कैप्टन करना है या नहीं करना है मैं आगे आपको बता दूंगा। वही बात करें डी हेमलता की, इनको भी कवर कर सकते हो, लेकिन जब गुजरात पहले बैटिंग करे, गुजरात पहले बैटिंग करेगी तभी आप कवर करिए। छह नंबर पे खेलने आती है और अगर आपने आखिरी मैच देखा होगा, आखिरी मैच के अंदर टोटल आठ से नौ विकेट गिरे थे, ठीक है, पहले बैटिंग करते हुए। तो इस हिसाब से इस प्लेयर को अगर पहले बैटिंग हो जीएल में जरूर कवर करिए, जीएल की ट्रंप प्लेयर ये हो करके बन सक, बन सकती है। आगे अगर हम दोस्तों बात करें, एक और खिलाड़ी है वो है संजीवनी संजना। इस खिलाड़ी को केवल और केवल हम जीएल के अंदर ही ट्राई करके चलेंगे। अगर ये खेलती है तो संजना को हम जीएल के अंदर ट्रंप प्लेयर के तौर पे ट्राई करके चलेंगे। वैसे तो मैं बहुत उम्मीद लगा के नहीं चल रहा हूं कि आखिरी मैच के तरीके इनको डेथ के अंदर बॉलिंग मिल जाए, ठीक है, लेकिन अगर ऐसा कुछ होता भी है तो भी मुझे ताज्जुब नहीं होगा। जैसा कि मैंने बताया, एग्जांपल दिया आपको धोनी वाला, तो उस हिसाब से केवल जीएल में ट्राई करेंगे। कब करना आगे बताने वाला हूं। ऑलराउंडर से बात कर लेते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से टोटल जो प्लेयर्स हैं इसमें से पांच ही प्लेयर्स हैं। अब इसमें से हम जिस प्लेयर को लेंगे उसको कैप्टन कब करना है, वाइस कैप्टन कब करना है, चलिए देखते हैं। फिलहाल तो किस किस को हम लेकर के चलेंगे उसकी बात करते हैं। हेली मैथ्यूज टॉप ऑर्डर में खेलती है, बॉलिंग का बैकअप आराम से कवर करिए, बाय डिफॉल्ट इनको फिक्स लेके जाइए, कभी भी टीम इनको डेथ के अंदर भी भेज सकती है। नेट शिवर ब्रंट की बात करते हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती है, बॉलिंग भी करती है पार्ट टाइम, बढ़िया मूवमेंट हासिल भी कभी भी कर सकती है, आराम से इनको भी कवर करिए। मुंबई अगर पहले बैटिंग करे तो हम इनको बाय डिफॉल्ट अपनी टीम में कवर करके चलेंगे। लेकिन if you are a risk taker you can drop this player Nat Sciver Brunt because she is a captain of last night, dream team की कैप्टन रही है, तो इसीलिए अगर आप एक रिस्क टेकर हो तो ये खिलाड़ी सीधे सीधे भी आप ड्रॉप कर सकते हो। अगर आप ले भी रहे हो अपनी टीम में तो सीवीसी वगैरह नहीं करके चलो, ये चीज आप ट्राई करके चल सकते हो, ठीक है।
मैं ये चीज बता इसलिए रहा हूं क्योंकि अक्सर आप देखोगे कि ये चीजें होती आपको दिखाई देगी। बाकी अमेलिया केर बेहतरीन खिलाड़ी, डेफिनेटली आप कवर करिए, लेकिन इनके ऊपर भी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि इनको ना कैप्टन कैप करना है या नहीं करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन। आगे मैं आपको क्लैरिटी इनके बारे में देने वाला हूं। अब देखिए नॉर्मल जगह अगर अमेलिया केर मतलब के बॉलिंग वगैरह करती तब तो कोई बात ही नहीं थी, लेकिन ये डेथ में बॉलिंग जनरली कर जाती है तो ये थोड़ा सा क्रूशियल पिक हो जाती है यार वैसे भी, ठीक है। गार्डनर की बात करें, ये खिलाड़ी भी केवल बैटिंग करती यार तो उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट शायद रोल अदा ना करती, लेकिन पावर प्ले में भी बॉलिंग करती है और डेथ में भी बॉलिंग करती है, आराम से कवर करिए, डेफिनेटली लेकर के जाइए। कैथरीन ब्राइस पहले बैटिंग में गुजरात के हम कवर करेंगे, ये खिलाड़ी भी काफी इंपॉर्टेंट है और मैं मान के चल रहा हूं बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग का भी पॉइंट इनका आप देखोगे आज के इस मैच में। सो पहले बैटिंग हो आराम से कवर करके चल सकते हो। बॉलिंग से बात करते हैं, बॉलिंग सेक्शन में अगर आप ध्यान से देखोगे तो मेरे पास जो प्लेयर्स है ना उसकी लिस्ट काफी लंबी है और ये क्रूशियल प्लेयर्स है सभी, इसमें से दो तीन प्लेयर तो ज्यादा यूजफुल नहीं है, बट फिर भी मैं आपको बताना शुरू करता हूं। फिलहाल ये बता दूंगा, उसके बाद मैं जीएल पिक और कैप्टन वाइस कैप्टन ये सब कुछ बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले मैं पूजा वस्त्राकर की बात करता हूं। मुंबई की टीम से पूजा वस्त्राकर डेफिनेटली कमाल की प्लेयर है, लेकिन जिस तरीके की खिलाड़ी है उस तरीके से इनको बहुत कम लोग लेकर के जा रहे हैं। सो जीएल में अगर मुंबई पहले बैटिंग करेगी तो हम इनको जरूर कवर करके चलेंगे, मुंबई के पहले बैटिंग में इनको कवर करेंगे। वही बात करें शबनीम इस्माइल की, दो तीन ओवर इजीली बॉलिंग करती है एंड यह आपको डेथ के अंदर भी बॉलिंग करती दिखाई दे सकती है। पहले बॉलिंग हो सेकंड बॉलिंग हो बढ़िया मूवमेंट करा सकती है, हम इनको अपनी टीम में लेकर के जरूर जाएंगे, लेकिन ज्यादातर केस में पहले बॉलिंग के अंदर इनको प्रेफर करेंगे क्योंकि तब क्या होगा, पिच फ्रेश होगा, मूवमेंट कराने के चांसेस बहुत हाई होंगे। साइका इशाक की अगर मैं बात करूं तो ये वो खिलाड़ी है जो आपको कभी भी विकेट निकाल सकती है, लेकिन आज इस मैच में चूंकि आप इनका नंबर देखोगे ध्यान से तो जिस तरीके से हम लोग परफॉर्म करते हैं और ये गुजरात की टीम उतनी ज्यादा सक्सेसफुल टीम इस बार नहीं रही है, तो आखिरी मैच में जो प्लेयर बहुत कमाल का परफॉर्म करके आएगी उनको गुजरात के प्लेयर रोक रोक कर जरूर खेलेंगे और यही रीजन है कि साइका इशाक को मैं मान के चल रहा हूं हंड्रेड टेन परसेंट श्योर हूं कि इनको विकेट शायद ना मिले, इसलिए मैं अपनी टीम से ड्रॉप करके ही चलूंगा इस प्लेयर को। अब हम बात करते हैं गुजरात की टीम से किसको ले, तनुजा कंवर है, मन्नत कश्यप है, मेघना सिंह। सबसे पहले बात करते हैं तनुजा कंवर की। दोस्तों तनुजा कंवर डेफिनेटली आपको कवर करना चाहिए ऐसी खिलाड़ी को, क्यों? क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग करती है और अगर मान लो पहले बैटिंग भी करती है मुंबई की टीम, टॉप ऑर्डर थोड़ा बहुत कोलैप्स करेगा, डेथ में विकेट निकल ही जाते, गिर ही जाते, जो मैंने एग्जांपल अभी आपको दिया है किस तरीके से विकेट्स निकलते हैं, तो आप इनको कवर जरूर करिए, आराम से आप इनको लेकर के जा सकते हो। वही बात करें दोस्तों मन्नत कश्यप की, तो यार ये ना दो से तीन ओवर की बॉलिंग करती जरूर है, लेकिन क्रूशियल जगह पे बॉलिंग ना करने की वजह से इनको विकेट मिलते मिलते रह जाते हैं। इनका आप रिसेंट नंबर भी देख सकते हो, तो आप इस पर रिस्क लेकर के ड्रॉप करके चल सकते हो। बात करें मेघना सिंह की, डेफिनेटली आपको कवर करना चाहिए, बेहतरीन मूवमेंट करती है और जैसा पिच बिहेव कर रही है उस केस सिनेरियो में ये खिलाड़ी सुटेबल प्लेयर हो सकती है अपनी टीम के अंदर, आप इनको कवर करिए। पहले बॉलिंग हो तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना, आराम से लेकर के जाना पहले बॉलिंग में। मेघना सिंह हमारी टीम के अंदर जरूर होगी। वही बात करें अगली खिलाड़ी, वो है शबनम शकील। इस खिलाड़ी को भी आप चाहो तो रिस्क लेकर के चल सकते हो, ओवर इनके भी काफी ज्यादा कट होते रहते हैं, तो शबनम शकील पे भी हम रिस्क लेकर के चलेंगे, अपनी टीम से छोड़ करके चलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग पिक की। चार ऑप्शन देने वाला हूं और इस चार ऑप्शन में चारों के पास अपॉर्चुनिटी है एबिलिटी है और योग्यता है सबके पास कि वो आपको अच्छा करके देगी और मैक्स टू मैक्स पॉइंट दे करके जाएगी। पहले मेघना सिंह, ट्रंप में हम इनको यूज करेंगे, बहुत कम लोग लेकर के जा रहे हैं। दूसरी खिलाड़ी है मन्नत कश्यप, जरूर हम इनको जीएल में ट्राई करेंगे। उसके बाद है एस संजना, संजीवनी संजना, जैसा कि मैंने बताया कि अगर मुंबई इनको डेथ वगैरह में भी या फिर दो तीन ओवर की बॉलिंग दे दे तो मैं अचरज में नहीं जाऊंगा, क्योंकि परफॉर्मेंस काफी कमाल का करके आ रही है। डी हेमलता, इनको भी हम अपनी टीम के अंदर जीएल में ट्राई करने की कोशिश जरूर करेंगे। तो ये तो हो गया ग्रैंड लीग पिक। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। चार ऑप्शन देने वाला हूं कैप्टन वाइस कैप्टन के, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन बताऊं उससे भी पहले आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूं कि इस सीजन में कौन कौन वो प्लेयर्स है जो अभी तक कैप्टन वाइस कैप्टन की पारी खेल चुकी है। मुंबई की टीम से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अमेलिया केर है जो एक बार कैप्टन बन चुकी है, नेट शिवर ब्रंट है दो मर्तबा कैप्टन बन चुकी है, यस्तिका भाटिया एक बार वाइस कैप्टन बन चुके हैं, शबनम इस्माइल है, उसके बाद एक बार वाइस कैप्टन बनी है, पूजा वस्त्राकर भी एक बार वाइस कैप्टन बनी है, शाइका इशाक भी एक बार वाइस कैप्टन बनी है। इस बार आज इस मैच में मुंबई की टीम से कौन वो प्लेयर है जो कैप्टन और वाइस कैप्टन बनेगी, आगे आपको बता रहा हूं, बस एक सेकंड दीजिए। गुजरात की टीम से कौन कौन प्लेयर है? मेघना सिंह एक बार कैप्टन बन चुकी है, बेथ मूनी एक बार कैप्टन बनी है, गार्डनर भी वाइस कैप्टन बनी है और लॉरा वोल्फार्ट भी एक मरतबा वाइस कैप्टन बनी है। आज हमें किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है बताता हूं। सबसे पहले दोस्तों हेली मैथ्यूज को हम सीवीसी ट्राई करके चलेंगे, बॉलिंग का बैकअप भी है। गार्डनर को भी ट्राई करेंगे, पावर प्ले डेथ में भी बॉलिंग डालती है और टॉप ऑर्डर में भी खेलती है। तनुजा कन्वर, हम इनको सीवीसी ट्राई करके जरूर चलेंगे आज की इस मैच में। और वही बात करें हरमनप्रीत कौर, इनको भी हम कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चलेंगे अगर ग्रैंड लीग की टीम आप क्रिएट कर रहे हो तो। अब बात करते हैं फिक्स प्लेयर की। अब देखिए ये फिक्स प्लेयर मैं आपको बताऊं उससे भी पहले बता दूं, ये फिक्स प्लेयर, इससे पहले कैप्टन वाइस कैप्टन और उससे पहले ग्रैंड लीग पिक, ये सब कुछ रख के मैं आपको अपने TELEGRAM चैनल पे देता हूं तीन ग्रैंड लीग की टीम, तीन जीएल टीम देता हूं। उस टीम से अगर आप खेलना चाहते हो, यही वीडियो के नीचे आपको कमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर लिंक मिलेगा TELEGRAM चैनल का। फिलहाल आपको फिक्स प्लेयर के तौर पे किसको लेना है, यस्तिका भाटिया को, Harmanpreet Kaur, Phoebe Litchfield, Amelia Kerr, Hayley Matthews, Ashleigh Gardner और तनुजा कंवर, ये हमारी सात फिक्स प्लेयर है। बाकी के प्लेयर मैं ऑलरेडी अभी आपको जस्ट बताया हूं सेक्शन वाइज, तो अगर आपने नहीं सुना है जाकर के जरूर सुनिए, आपको काफी क्लैरिटी मिलेगा आपको अपना टीम क्रिएट करने में। डायरेक्ट यहां पे वीडियो देख रहे हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि पीछे जाकर के सेक्शन वाइज जरूर सुनिए। और जिस तरीके से आखिरी मैच में आप सबने प्यार दिखाया, ढाई हजार लाइक्स पूरा किए थे, इस वीडियो में भी मैं आप लोगों से उम्मीद कर रहा हूं कि दो हजार लाइक पूरा जरूर कराएंगे। और बहुत कम लोग ऐसे हैं जो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो देखते हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो केवल और केवल फोर्टी, फिफ्टी सिक्स परसेंट लोग ऐसे हैं, यानी सौ में से तैंतालीस आदमी चैनल को बिना सब्सक्राइब किए देखते हैं। चैनल सब्सक्राइब करने में केवल 0.15 सेकंड लगता है, 0.15 सेकंड, तुरंत क्लिक करेंगे सब्सक्राइब हो जाएगा। इसका सबसे बड़ा फायदा होगा, मैं जब भी वीडियो डालूंगा आपके फोन में वीडियो पहुंच जाएगा, डायरेक्ट पहुंचेगा। अब मैं आपको यह वीडियो दिखाना चाहता हूं। यह वीडियो अगर आप देखेंगे ना, इस वीडियो पे 8000 लाइक हो चुके हैं। मैं चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को जब देखें तो केवल 2000 लाइक कम है 10000 होने में। इस वीडियो पे भी जाकर के लाइक कीजिएगा। ये कौन वीडियो है अभी अंत में आएगी और ये वही वीडियो है 5 सीक्रेट्स ऑफ ड्रीम 11 वाली वीडियो है। देख सकते हो dream 11 5 tips, top 5 secrets of dream 11। तो इस वीडियो को जाकर के जरूर देखिए। अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं दोस्तों, दो ऐसी खिलाड़ी जिनको एक साथ ट्राई नहीं करना है। यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज, चीज है। अगर आप टीम बना लेते हो और टीम बनाने के बाद अगर आपको लग, नहीं लग रहा है कि यार समझ में नहीं आ रहा है कि टीम अच्छी बनी है नहीं बनी है, क्या रैंक करेगी नहीं करेगी, ये सब कंफ्यूजन है, उस टीम को चेक करने का ये मात्र एक रास्ता है जिससे चेक कर सकते हो। उस टीम में you just have to look your team and देखना है कि क्या हरमनप्रीत कौर और नेट शिवर ब्रंट एक साथ एक टीम में है, और अगर होगी तो आप, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं वो टीम रैंक नहीं करेगी। सो आपको क्या करना है, मेक श्योर करना है कि हरमनप्रीत कौर, नेट शिवर ब्रंट एक साथ एक टीम में आपको लेकर के नहीं जाना है। बेथ मूनी, लॉरा वोल्फार्ट को भी एक साथ एक टीम में नहीं रखना, यानी ये दोनों कैप्टन कैप, ओपनर में से एक ही को लेना है। मेघना सिंह और शबनीम इस्माइल को भी एक के साथ ही जाना है। एस संजना और अमेलिया केर को भी एक, ए, दोनों में से किसी एक के साथ ही जाना है। नेट शिवर ब्रंट, साइका इशाक को, को भी इन दोनों में से किसी एक के साथ ही जाना है। बहुत सारे लोगों का कंसर्न होता है कि ये क्यों ऐसा करना है। अगर हम इस क्यों को एक्सप्लेन करने लग जाए तो ये वीडियो 50 मिनट्स की बन जाएगी मेरे भाई, और बहुत कम लोगों का इंटरेस्ट होता है इस क्यों में। तो इस क्यों का भी जवाब मैं देने वाला हूं बहुत जल्द, आप सबके लिए बनाऊंगा एक डेडिकेटेड वीडियो जिसमें समझाऊंगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और ये जो वीडियो अभी आपको दिखाई दे रही है इस वीडियो को जाकर के जरूर देखिए, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को डाउनलोड करके रख लीजिए, बाद में ही देख लेना। मिलूंगा आपसे किसी ऐसी लॉजिकल वीडियो में। फिलहाल वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए stay healthy and bye bye.